हेलो अव्रीबन दिस इस सुधिर और वेलकम टी आवर यूट्यूब चैनल टूड़े वी डिसकस क्लास 12 जोग्रोफी इंडियन मैप बुक नंबर सेकंड हमारी जो बुक नंबर जो सेकंड है इंडियन एकोनोमिक पीपल वाली उसको हम डिसकस है वो करेंगे बेटा उसमें ज सेसन है आपका 22 और 23 वाला इसके लिए काफी ज्यादा बेनेफिट है वो रहेगा और यह जो मैप कराने जा रहा हूं मैं इसमें से 5 मार्क्स का आपको देखने को मिलेगा मैं शूर हूं मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि जो मैप आपको देखने को मिलेगा वो इस वीडि यह लिए पक्का कर लेंगे इसके बाहर कुछ भी है वो देखने को नहीं मिलेगा एक वीडियो और आएगी इसके बाद और वो जो वीडियो होगी वह डिपेंडेंट होगी किसके उपर जो हमारी जो वर्ल्ड वाली जो है उसके उपर फिर मैं आपको रिविजिं जो देखें लास्ट तक देखें और साथ की साथ एक बात और है बेटा कि इसकी जो पीडिएफ है वो भी आपको देखने को मिलेगी आप मुझे वट्सप पर मैसेज कर सकते हैं जिसका नंबर यह रहा आपके सामने डबल एट वन एट डबल जीरो सिक्स सैवन सिक्सिक्स यह मेरा वट्सप नंबर है आप मुझे यहां पर को मैसेज कर सकते हैं तो मैं आपको पीडिएफ है वो प्रोवाइड कर दूँगा आप से रिक्वेस्ट है कि कोल नहीं करें यह जो पीडिएफ है वो आपको देखने को सब्सक्राइब आपको यहां पर मिल जाएगे चले स्टाट करते हैं स्लाइड वन सब्सक्राइब है जो कुछन आता है वह आता है हाइस्ट लेवल आफ अर्बन लाइजेशन हाइस्ट जो लेवल आफ अर्बन लाइजेशन हो बेटा कहां पर है वह गोवा के अंदर कहां पर है यह रहा आपका गोवा साथ की साथ अपना जो मैप है वो लेकर बैठें वेटा और साथ की साथ रहें ताकि आपको कोई प्रोब्लम है वो फेस ना हो गोव मैंने आपको फिल कर दिया अब आता है सेकेंड लोएस्ट लोएस्ट आता है आपका हिमाच्छल पर्देश यह रहा आपका हिमाच्छल पर्देश तीसरा जो पुछा गया हाईस्ट होमन डेवल्लेप्मेंट इंडेक्स तो यह किसका बिटा यह है केरला का यह रहा आपका केरला यह रहा केरला नेक्स्ट आता हो लोएस्ट होमन डेवल्लेप्मेंट इंडेक्स तो जो लोएस्ट है वो आपका बिटा बिहार का यह रहा आपका बिहार highest population density यह भी किसका बिटा यह भी बिहार का है बिहार आपको पता ही है next आता है lowest population density यह आता है आपका अरुनाचल परदेश का AP यह रहा आपका अरुनाचल परदेश अगला आता है one out migrating state सबसे ज़्यादा जो होते हैं जो लोग जाते हैं वो जाते हैं बिहार से बिहार में आपको बता चुका हूँ और सबसे ज़्यादा लोग हैं वो किस राज्य में आते हैं वो आते हैं महारास्ट्रा में यह रहा आपका महारास्ट्रा M.H. महरास्टरा तो उमीद करता हूँ कि आपको समझ आया होगा एक बार आप फिर भी समझने आए तो वीडियो को एक बार आप skip करके हैं वो देख सकते हैं यदि आपने एक बार भी skip कर दिया आगे की साइड तो आपको मज़ा नहीं आएगा वीडियो में भी और ये फिल करने में भी आपको जो प्रॉब्लम है वो होगी जिन बच्चों को स्टेट नहीं आते तो उसके लिए भी मैंने एक अलग से जो वीडियो हो सेपरेट जो वीडियो हो बना रखी है आप वहाँ पर जाके देख सक स्टाव ये कंसा ये मैं फिर से बता देता हूं आपको यह किरला का वह के मुंद लौइस्ट किसका बिता लोएट बिहार का और शाये सबॉलटी पपुपुलेशन है यह अपने अपके उडिशा में थे रहा이면 का के यहांँ पे केल ये रहा माजा पका उडिशा ओडिशा और ये रहाब का बिहार चलिए किलियर हो गया होगा इतना चलिए नेक्स स्लाइड पर चलते हैं कुछ ज़्यादा इसमें था नहीं बताने को Cities with more than 10 million population अब हम उन सहरों की बात करेंगे जिनकी जनसंख्या 10 million से भी ज़्यादा है किसे ज़्यादा है 10 million से तो सबसे पहले आता है दिल्ली ये रहा आपका दिल्ली ये है दिल्ली यहाँ पर मैं डियल लेख देता हूं दिल्ली डियल दिल्ली फिर आता है कोलकता ये रहा कोलकता केटी कोलकता फिर आता चिन्नी ये है यहाँ पर है सियच ग्रेटर बुंबई ये है जी एम आप आसानी से देख सकते हो फिर आता है बैंगलोरो ये रहा बैंगलोरो चलिए कुछ ज़्यादा इसमें भी है नहीं बताने को बेटा तो आपको समझ आया होगा चलिए नेक्स स्लाइड पर चलते हैं बेटा आप साथ की साथ इनको उतार सकते हो काफी आसान है आपको आ जाएगा समझ में अब बात करते हैं नेक्स टॉपिक की टॉपिक आता है लीडिंग प्रियोडिशर की कौन सा जो राज्य है वो किस चीज में सबसे ज़्यादा जो उ तो गता है अब इनकी बात करेंगे कुछ चीजे और होंगी वह जिनको मैं आपको बताऊंगा तो शाल जीओंगा तो सबसे पहले आते हैं राइस का भी प्रोड़ेक्शन है वह सबसे ज़्याद कहां पर होता है राइस का प्रोड़ेक्शन और सबसे ज्यादा वह सबसे कहां पे उत्तरवर्देश में अगला बात करते हैं कोटन के जो कोटन है वो सबसे ज़्यादा कहां पे होता है यह होता है महारास्टा में अकोर्णिंग टू यूर बुक महारास्टा है और कई बार यहां पे आपको गुजरात भी देखने को मिल जाता है पर आप अपने बुक के अनुसार लिखेंगे आपकी बुक में है महारास्टा पजल नहीं होंगे बिटा जूट की यदि में बात करता हूं तो जूट सबसे ज पर जाइ较ता कहां पर कांप टी की जो प्रड़क्शन ओती हां आयाशन पिर आता है तो के दिए कर्नाट का मिखंऊ हो ज डिवें आपको बता देता हूं यहां परते दिए का पहले शमाइन करनाटका में कर तन शो फिर आपको समझा आजएगा तो सबसे पहले आता है वेस्ट बंगॉल यह रहाप का वेस्ट बंगॉल ठीक है वीट की मैं बात करूं तो यह रहाप का उत्तर प्रदेश महारास्ट्रा की बात करता हूं तो यह रहाप का महारास्ट्रा वेस्ट वंगॉल मैंने बता दिया असम ये रहा आपका असम बेटा सिर्व आप लोकेशन देखते रहें सुगर के इन उत्रपरदेश करनाट का ये रहा करनाट का बेटा कुछ प्वेंटों की और यदि मैं बात करता हूँ आपसे तो बात करूं मैं यहां पर जवार के बारे में आपसे पूछ सकता है जवार के बारे में पूछ सकता है बाजरे के बारे में पूछ सकता है तिके ना meads के बारे में पूछ सकता और एक पूछ सकता grounds Neats के बारे में किसके बारे में पूछ सकता Groning in Atts के बारे में चलिए मैं एकबर ये सभी बता देता हूँ आपको कौण शख काहन ओपे हैं जावार के बारे में यदी मैं बात करूँ आप से जो जवर है वो सबसे जदा कहां पे होती है वह होती है महरास्टेट हमें महारास्टा में ये रहाप का महारास्टा बादरा सबसे ज़्यादा कहां पर होता है ये होता है राजस्थान में ये रहाप का राजस्थान मैज की यदी में बात करता हूँ तो ये सबसे ज़्यादा कहां पर होता है मध्धै परदेश में गुऺ यह रहां का मत्य बर्दे से एम पर ग्राउन डट्सकी मैं बात करो भाम तो ग्राउन डट्स को तो ग्राउन डट्स는 ूता गुज़रात For कि यह रहा गुज़रात बिढ़र में आशा करता हूं कि है समझ आया होगा सबी के सभी मैं मैंने इस आपको, यहां पर बता दिए कुछ अलग हैं वह भी मैंने अपको बता दिये जो आपके बुक में जरूर दे रहते हैं पर आपके जो मैप है उसमें नहीं दे रहे हैं स्थी वाgraduate में तो मैंने सी लिए सी नहीं करा रहा हम यहां सी भी सी सी से बिस दा आपको बताने की कोशिश है वो कर रहा हूं ताकि आपको किसी परकार की कोई डाउट है वो नहीं रहे बेटा चलिए नेक्स स्लाइड पर चलते हैं इसमें हम बात करेंगे बेटा आइरन और माइनस और मैगनीज की इनके बारे में डिसकस है वो करेंगे सबसे पहला आता मयूर भंज पहले हम इनके स्टेट के बारे में याद कर लेते हैं आपको आसानी रहेगी स्टेट कौन सा कहां पर है मैयूर भंज मैयूर भंज है बिटा वो है आपका उडिसा में कहां पे है उडिसा में बेला डिला की बात करता हूँ तो मैं ये है बिटा चत्तिस गड़ में ये कहां पे है ये है चत्तिस गड़ में रतना गिरी की बात करता हूँ तो बेटे यह कहा पे है यह है महारास्टरा में और बैलéri की बात करता हूं तो यह है क्रनाटका में अगला आता है हमारा कौंड़ सा मैगनीज माइन्स बाला खाट आपका आता है कहां पे मध्य परदैस में मध्य परदैस जो मयूर भंज है ये रहा आपका मयूर भंज M मैंने लिख दिया है मयूर भंज ठीक है अगला आता है बैला डिला ये यहाँ पे है बैला डिला ये हो गया बैला डिला अगला आता है रतना गिरे यहाँ पे है आर टे रतना गिरे बेलारी अगला आता है कुण सा बेलारी ये रहा बेलारी ठीक है बेटा बाला घाट कुण सा आता है बाला घाट ये रहा बाला घाट बीजी बाला घाट सिमोगा कुण सा आता है सिमोगा यहाँ पे है आपका सिमोगा आशा करता हूँ कि आपको यह समझाया होगा मैंने आपको काफी easy way में समझाने की कोशिश है वो की है आप एक बार खुद भी देख सकते हो बिटा एक बार आप खुद भी देख सकते हो यह है आपका बाला घाट यह रत्नागेरी यह बैलारी और यह सिमोगा और यह बैलाडिला और यह कौन सा है मयूर बंज है इनकी जो स्टेट है वह आप यहां से देख सकते कौन से स्टेट के अंदर है यहां से आपको यह चीजिए आपको पता चल गई तो लोकेशन फिल करने में कोई कि कोनी मुश्किल है वो नहीं होगी बीटा चली नेक्सsl स्लाइट यह आप इसमें हम दो छीजे फिर से डिसकस करेंगे एक तो करेंगे को पर माइंस के बारे में इसकcriptions और दूसरा करेंगे दोनों हो जहारखंड के अंदर दोनों के दोनों कहां पर है दोनों के दोनों हो जहारखंड के अंदर ठीक है और जो खेतली है वो है आपका कहां पर राजस्थान में के बारे में बात करूँ मैं कटनी यह है मध्य परदेश के अंदर बिलासपूर बिलासपूर है बेटा आपका कहां पे चतिजगड में ठीक है कोरापूट कोरापूट है बेटा उड़ीशा के अंदर यह कहां पे है उड़ीशा के अंदर तो सबसे पहले बात करते हैं सिंग भूम सुरी हजीरा जो हजियारी बाग है इसके बारे में बात करते हैं हजारी जो बाग है वो यहां पे आपका यह रहा हच जैड और जस्ट इसके नीचे जस्ट इसके नीचे है यह है आपका सिंग भूम यह कौन सा सिंग भूम S B सिंग भूम अब आते हैं खेतडी खेतडी कहां पे है खेतडी है आपका राजस्थान में यह रहा खेतडी के अच खेतडी अब बोक्षाइट माइन्स के बारे में मैं आपसे बात कर हूँ चलिए म पेंट चेंज कर लेता हूं दूसरा इक बार अब बात करूं मैं दूसरा जो खेतरी है उसकी बात करूं मैं आपसे तो सबसे पहले जो आता वह आता कटनी तो यह यहां पर है कटनी केटी कटने बिलासपुर बिलासपुर यह यहां पे है बिलासपुर बिलासपुर अगला आता है कोरापुट कोरापुट है यहां पे है कोरापुट केपी यह हो गया कोरापुट तो आशा करता हूँ कि यह आपको समझ आया होगा दोनों के दोनों मैंने आपको बताने की इजी वे में बताने की कोशिश है वो की है तीन आपको कोपर माइन्स के नाम याद रखने थे और तीन आपको बोक्षाइड के याद रखने थे चलिए अब चलते नेक्स स्लाइड के उपर कोल माइन्स अब हम जो डिसकस करेंगे वो किसके बारे में बात करेंगे कोल माइन्स के बारे में डिसकस है वो करेंगे बेटा एक तो कोल माइन्स के बारे में डिसकस करेंगे दूसरा बात करेंगे ओयल रिफैंडरी यदि आपको इस टॉपिक टॉपिक वाइज आपको जो मह जाएगी और आपको असनी से समझ भी आ जाएगी बेटा चलिए वही बात है सबसे पहले इन के बाद क्या करेंगे स्टेट देखते हैं कि बात करते हैं जहरिया के बारे में जहरिया और जो बोकारों है यह दोनों के दोनों कहां पर आते हैं यह आते हैं जहारखंड में कहां पे आते हैं बिटा जहारखंड में रानी गंज की यदी में बात करता हूँ तो यह आता बिटा वेस्ट बंगॉल में और नवेली की बात करता हूँ तो यह आता बिटा कहां पे तमिलाडू में मथूरा ओयल रिफेंडरी की बात करूँ मैं मत्हुरा जो आता है वो आता है उत्तर प्रदेश में और जामनगर आता है गुजरात में और बेरोनी की बात करूँ तो मैं यह आता है बिटा बिहार में ठीक है चलिए जरिया के बात करते हैं जरिया और बोकारो जरिया बोकारो और रानिगंद तीनों एक सायथ में हैं पहले आता है बोकारों फिर आता ज़र्या फिर आता है रानिगंस तो मैं लिख देता हूं बी जे आर बी जे आर यह सिक्वेंस है इसके आप यहां पर देख सकते हो नवेली यह रहा यहां पर है नवेली आपको समझाय होगा है तीनों की तीनों मैंने आपको यहां पर बताने की कोशिश है वो की है चार है तीन आपको एक सिक्वेंस में है वो देखने को मिलेंगे अब बात करते हैं मत्वूरा मत्वूरा की यदि मैं बात करूँ तो मत्वूरा है आपका बिल्कुल यह यहां पर जामनगर यह रहाब का जामनगर यहां पर जामनगर होगा बैरोनी की यदि में बात करता हूँ तो बेटा थोड़ा सापको एक मैं इसको रिमू कर देता हूँ थोड़ा क्यों कि यहीं पर है को यह रहाब कॉत्या यह यहां पर हैm आप खाक्व क्लियर होगा यहां पर है यह था आपको क्लोना पारे में बताया और अअब करता हूँ कि आपको समझा यह ओगा अब नेक्स स्लाइड पर चलते हैं उसको देखते हैं आप lin基설 प्लांट जो अन इन हूड्यों तो प्लांट है अब इनके बारे में डिसकस करेंगे कि कौन से देशने कौन सा इस्टैब्ली सब किया है अब इनके बारे में डिसक वो किया जाएगा यह काफी इंपोर्टेंट है कि यह जो topic हैं बैटकी काफी जधा इंपोर्टेंट है जाहिए आप इनको अपनी के अनुसार पढ़े हैं या फिर आपका जो टीचर है वो कराता है तो उसके अनुसार यह काफी ज़्यादा कि युनाइटिड किंग्डम की वज़े से कौन सा इस्टैबलिगी सब वह हुआ और कि वेस्ट बंगॉल में किसी साइथा से कौन सा इस्टैबलिग वहा दूसरा पुछेगा help ऑफ जर्मनी जर्मनी की साहता से कौन सा हुआ है यह पुछेगा आप से चलिए बात करते हैं सबस को डिसकस है वो करेंगे सबसे पहले बात करते हैं कहां पे वेस्ट बंगॉल में वेस्ट बंगॉल में जो इस्टेबलिस हुआ है उसका जो नाम है वो है दुर्गापूर थीक है किसकी साहिता से UK United Kingdom जर्मनी की साहिता से कौन सा से इस्टेबलीश हुआ है और वह कहां पर है उडिशा के अंदर वह वह कहां पर है राव के ला ठीक है अब जर्खंड में USSR या सोवित संग की वजए से कौन सा इस्टेबलिश हुआ है तो वो है बिटा बोकारों के बारे में हमने अभी अभी है वो पडाए कि जलिए अगे बात करते हैं कौन सा बच में हमारा 36 गड़ के अंदर कौन सा जो सोवियत संग है उसी के दवारा है वो इस्टेबलिश हुआ है यो SSR के दवारा तो वो कौन सा बेटा वो है भिलाई कौन सा है भिलाई ये आपको याद रखने थे और आसा करता हूँ कि आपको याद भी रह जाएंगे अब बात सबसे में है इनकी लोकेशन अब जो इनकी जो लोकेशन है उसको जानना काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है ये नहीं कि केवल हमने इन चीजों को पढ़ लिया तो चीजों के लिए रोजेंगे ऐसा नहीं है बेटा सबसे में है इनकी लोकेशन location को देखते हम सबसे पहले आता है दुर्गापुर यह कहां पे है वह यहां पे है डी डी जी दुर्गापुर चलिए अगला आता है राउकेला उडीचा के अंदर है राउकेला यहाँ पर है राव केला आर के राव केला एक आता है हमारा बोकारो बोकारो के बारे मैंने आपको बताया था यह रहाब का यहाँ पर है बोकारो बी एच बोकारो एच नहीं आएगा के आएगा बटाई यहाँ पर बोकारो एक बचा हमारा भिलाई बिलाई कहां पे है यह आपको पता ही है यह कहां पे अच्छतिस गड़ में है तो यह रहा आपका बिलाई बिलाई तो सारे के सारे मेने आपको यहां पे है वो बता दिया है चलिए नेक्स स्लाइड पे चलते हैं नेक्स स्लाइड पर आपसे कुछ और की जो लोकेशन हो वो पूछ रहा है कि जैसे बद्रावती हो गया भिलाई बोकार दुर्ग राउकेला जमसेदपुर विसाखा पत्नम इनके बारे में है वो आपसे पूछ रहा है बेटा यहां पर भी आईरेन एंस्टेल प्लांट हो दे सतिसगड़ के अंदर रहा बोकारो कांप जहारखंड के अंदर है दुर्गापुर ये कहां पे यह वैस्ट बंगॉल में है रावकेला कहां पे यह उडिशा के अंदर विसाखा पत्नम अंदर ब्रदेश के अंदर है पिटा सोरी जमसेदपुर है यह तो जस्ट एक मिनट अ जमसेदपूर कहां पे हैं जमसेदपूर है जारखंद के अंदर कि ठीक है इस से आगे बात करते हैं विशाकापटनम है अंदर पर्देश के अंदर location देखते रहना आप भधरावती यहँ पे आपको भधरावती ब्यच यह उद भध को फट्नम यहांपका विशाका पत्नम कि छमसेदपूर जस्ट संशहाई यहाय जमसेदपूर और यहीं पे हैं बोकारो और यहां पे हैं दुर्गपूर यह जिसको दुर्गपूर बोलते हैं मिटाब ठीक है बोकारो बता दिया जरिया बता दिया जमसेदपूर बता दिया मैंने राव केला उडिशा में जस्ट इनके जस्ट उपर यह यह रहा राव केला आपका भिलाई कि बस और तो कुछ है नहीं जमसेदपूर बता दिया विशागा पटनम बिलाई बोकारो और भद्रावते यह इंपोर्टेंट थे वो सभी के सभी है वो मैंने आपको बता दिया है चलिए अब प्रेशा नहीं तो अहम बाद आता है आपका गुज्रात में और सूरत भी कहां पर आता है कशली दोनों को देखते हैं सबसे पहले दोनों गुज्रात में कहां पर हैं ये यहां पे तो है एहमदाबाद एक और जस्ट इसके नीचे है सूरत गवालियर गवालियर आता है मध्यपरदेश के अंदर वारान सी आता है उत्तर परदेश के अंदर ठीक ना मुर्शिदाबाद आता है वेस्ट बंगोल में पहले इनी को बढ़ लेते हैं तो सबसे पहले मैंने के बता है गवालियर ये रहा आपका गवालियर ठीक है अगे बात करूं मैं आप से कौन साथ है वारान सी वारान सी है ये रहा आपका वारान सी मुर्शिदाबाद मुर्शिदा जो बाद है वो यहां पे उपर की साइड आता थोड़ा सा यहां पे है यह रहा मुर्शिदाबाद पुना यह आता महरास्टरा के अंदर कहां पे आता है महरास्टरा में आता है बेटा और इसके बाद यदि मैं बात करूँ नागपूर की तो ये भी कहां पर है महारास्टरा में ये है सोलापूर तो ये भी कहां ये भी महारास्टरा के अंदर है और मैसूर कहां पर है मैसूर है करनाटका के अंदर चलिए location देखते हैं सबसे पहले बात करते हैं मैसूर के मैसूर है ये रहाप का मैसूर M इसके बाद बात करूँ मैं सोलापूर के ये रहाप का सोलापूर और ये इस साइड़ पुना ये है आपका क्या पुना और फिर यहाँ पे है आपका क्या नागपूर देख सकते हो आप आसानी से समझ सकते हो फिर भी कुछ डाउट लगते हैं तो आप मेरे से पूछ सकते हो बेटा कमेंट करके आप मुझे बता सकते हो चलिए आपको यदि कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो नेक्स स्लाइड पर चलते हैं बेटा यसा है अब आई सफ़ूर जो नास्नल पार्क है इनकी बात करेंगे तो सबसे पहले वही बात है हरे एक राज्य के अंदर अपने अपने सफ़ूर पार बात करते हैं कि कोन सा कहां पर है या किस राजल में कौन सा है पहले आप से गुजरात का पूछे का गुजरात का कौन सा है या गांदी नगर है वो कहां पे है तो यह है बेटा गुजरात में चले मैं यहीं पे फिल भी करता रहूँगा और बताता भी रहूँगा कि गांदी नगर कहां पे है यह रहा आपका गांदी नगर G-A-N गांदी नगर स्रीनगर स्रीनगर है आपका यहाँ पर यह हो गयापका स्रीनगर आगे बात करूँ मैं कुन सा मोहाली आपका आता पंजाब में यह रहाब का मोहाली इसके आगे बात करूँ मैं सिमला जस्ट हिमाचल परदेश में ये रहा आपका सिमला ये रहा सिमला दिल्ली अगला कुन साथ भाता है ये रहा आपका दिल्ली बिटा दिल्ले के बाद है नोईडा नोईडा जस्ट इसके थोड़ा से नीचे है ये रहा नोईडा आगे बात करूँ मैं आपसे कानपूर कानपूर भी उत्र परदेश के अंदर ही आता है यहां पे ये रहा कानपूर आपका इंदोर इंदोर आता है मद्ध पर्देश में ये यहां पर आपका इंदोर हैद्राबाद और भूमनेस्वर हैद्राबाद जो आता है वो आता है आपका यहां पर ये रहापका हैद्राबाद हैद्राबाद हो गया अब हमने बात किती भूमनेस्वर के तो यह हैं आपका कहां पर उडिशा में यह रही आपके सौफ्टेयर नेशनल पार्क कुछ और भी हैं जिनको मैं आपको बता सकता हूं जैसे पुन्ना यह भी आप फिल कर सकते हैं पुन्ना पुन्ना हो गया और एक यहां पर नवी बुंबई नवी बुंबई मैसूर भी है यहां पर मैसूर और एक है बैंगलूरू भी है करनाटका का भी पूछ सकता है आपसे तो यह कुन सा है बैंगलूरू देखिए आपने यदि केवल और केवल ऊपर की चीज़े देखी हैं तो आपको समझ नहीं आएगा आपने यदि पूरा कंसेप्ट आप साथ की साथ देखते आ रहे हो तो आपको पता चलता रहेगा बैटा और इसके साथ साथ मैं तमिल लाडू की बात करूं तो यहीं पर ह हाचे नहीं है जो सीविय से ने जो मैप लॉंच कर रहा है मैप के बारे में जो बता रहा है जो स्लेवस दे रखा है मैं उससे कहीं ज्यादा आपको कराने की कोशिशा वो कर रहा हूं बेटा चली नेक्स स्लाइट पर चलते हैं कुछ इंडस्ट्रियल क्लेस्टर्ड है जहा में मैं ऑला गुचता हो भूंबई और पुन्डवाला जो रीजन है यह वाला रीजन है थकीन यह वाला जो रीजन है यहां पर आपको क्या देखने को मिलते हैं कि इसको बोला था भूंगय पुन्ह कै इंडस्ट्रिली जैं कहलेंaders को ए Осधब बात करू dense cafशी जो थोटा ना आधा यह एक्सटेंड है तो दिखते हैं चोटा जूनाघपूर है वह खासकर आपको यह जो मैं आपको बताता हूं यह वालार जो एरिया हो है यह वाला जो एरिया है उसको बोलें जता है च्षोटा नाघपूर। ठीक बेटाए अब बात करते हैं गुज़ात रीजन की तो यह रहा हम आपका गुज़ात रीजन यहां गुज़ात रीजन इसके बाद बात करता हूं मैं किसके यह चेत रही हमारा बेंग local और तमिल लाडू का बेंगलोरू और बैंगलोरू और तमिल्लाडू का रेजन तो यह जो कुछ छेतर थे जो इंडस्ट्रियल क्लस्टर्ड हब है वो मैंने आपको यहां पर बताने की कोशिश है वो की है चले नेक्स स्लाइड पर चलते हैं वेटा गॉल्डन कोड़े लेटर शुपर हाइवे अब हम बात करें किसके बारे में सूपर हाइवे के बारे में देखें साउथ कोरिडोर की बात करूँ मैं या नौर्थ कोरिडोर नौर्थ साउथ कोरिडोर की बात करूँ या फिर मैं बात करूँ आपसे इस्ट वेस्ट कोरिडोर क तो इनके बारे में यदि आपसे पूछा भी जाता है कि कौन सा कहां से स्टार्ट होता है कौन-कौन शी चीजे हैं वो आती हैं तो सबसे पहले मैं बात करूँ नौर्थ-साउथ कोरिडॉर की नौर्थ-साउथ जो कोरिडॉर है वो हमारा कहां से कहां तक है देखें नौर्थ में है जम्मु कस्मीर से लेकर साउथ में है कौन सा कन्या कुमारी तक कहां तक है बिटा कन्या कुमारी तक है और इस्ट-वेस्ट कोरिडॉर की यदि में बात करता हूं किसकी बात करता हूं कोरिडॉर की बात करता हूं और सोरी बटाए एक मिन्ट मैंने यह आपको क्या बता दिया यह आपको मैंने हाइवे एज बता दिया जस्ट एक मिन्ट sorry sorry इसके लिए यह जो corridors है इसकी बात करूं मैं आपसे तो जो North South है यह आता है स्रे यह तो सही आपका स्रीनगर से कन्यकुमारी है यह उन मेंट स्रीनगर तो कन्यकुमारी जमुकस्मेर से नहीं है यह स्रीनगर से कन्यकुमारी तक है यह कहां से कहां तक है कन्ना कुमारी तक है तमिलाडू में यह है आपका असम से लेकर असम टू गुजरात असम क्या जो सिल्चर जो शेतर है आपका ठीक ना जो सिल्चर है वहां से लेकर गुजरात का एक स्थाना आता है पौर बंदर पौर बंदर तक चलिए लोकेशन जानते हैं इनकी कौन्शे की कहां पे है बात करते हैं किसके स्री नगर के यहां पे है स्री नगर आपका और यहां पे है कन्या कुमारी एसार और यह है कन्या कुमारी अब बात करते हैं पौर बंदर की और एक्षित रहता पौर बंदर और शिल्चर पौर बंदर और शिल्चर की यदि मैं बात करता हूँ आपसे कि कौन सा कहां पे है देखिए यहां पे तो है पौर बंदर यह रहा आपका पौर बंदर यह रहा आपका पौरबंदर और अभी मैं बात करूँ सिल्चर के तो सिल्चर कहां पे है असम में यहां पे आपका सिल्चर सभी के सभी मैंने आपको बता दे ऊपर है सिरी नगर है यहां पे पौरबंदर है यह कन्या कुमारी है और यह यहां पे सिल्चर है के से बात करते हैं सी पॉर्ट में यहिए मैं बात करूं आपसे क्वह पूर्ट हर तो सबसे पहले आते हैं कॉन्याओं था लुण हैं रच और कुछ चीजह इसी होती हैं जिनको जो सब्सक्राइब ऑऀ चाहँ जवी कहां पर आता ऐन्दर राइन गुजराथ में कौन सी के सबस्च आप को वब हो एंड़ां और इसके साथ में अपसे परणेर को उड़ेना और पूछा सकता और बंदर ऄड़ाद में तो यह का पौर बंद़ रखता सकता और बंब़ा?. यह रहा आपका बुंबई पॉर्ट और बुंबई पॉर्ट के जस थोड़ा सा नीचे ही निशान लगा देंगे तो यहाँ पे है नहरू पॉर्ट, पंडित जवरलाल नहरू पॉर्ट यह भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया विटा ठीक है, अगला आता है मार्मा गुवा, गुवा के अंदर एक ही पॉर्ट है यह है मार्मा गुवा कौन सा आता है मार्मा गुवा फिर आता है मैंगलूरू, मैंगलूरू पॉर्ट है यह है यहाँ पे यह कौन सा है यहाँ पे है मैंगलूरू पॉर्ट न्यू मेंगलूर, अगला आता है कोची, मेंगलूर कहां पर है, देखो मैं आपको बता देता है, ये दोनों महरास्टा के अंदर है, ये गोवा के अंदर है, और ये करनाटका के अंदर है, और ये केरला के अंदर है, कोची की बात कर रहा हूँ, मैं केरला, कोची यहां पर य और यह भी कहां पर थमि लाडू में हैं विशागा पट्नम आन्दर प्रदेश के अंदर है और पाराद्वी फ़वेटा उड़ीशा चाहके और तो सबसे पहले तुटि कोरिन की बात करते हैं तो यहां पर है तुटि कोरिन तुत्ति कोरिन फिर बात करते हैं चेन्ने की ये रहाब का चेन्नी पोर्ट चेन्ने की बाद आता है विशा का पटनम ये रहाब का विशा का पटनम एक आता है परद्वेप यह रहाप का पाराद भी चलिए, अगले स्लाइड पे चलते है मिटा कॉलकता और हालदिय पॉर्ट ठीक ना यहाँ पे तो ही उपर कॉलकता और नीचे की साइड हालदिय की और एच कॉलकता और हालदिय पॉर्ट यह दोनों एक साथ ही हमीव आपको देखने को मिलते हैं और मैध अच्यो जाइया होगा एक और अब नेक्स अनट लास्ट स्लाइड है यह है इंटर्नेशनल पॉर्ट है इंटरनेशनल एयर पॉर्ट के बारे में बात करूं मैं आपिसे इंटरनेशनल पॉर्ट के बारे में यदि मैं आपसे बात करता हूं तो मसे हैं सबसे पहले आता है इंद्रय गांदी इंट्रनेशनल एयर्पोर्ट आ यह बैटा कहां पर यह आपका दिल्ली में कहांанием में यह रहा के अंदर कुन सा पोर्ट कुन सा एरपोर्ट है सिवा जी यह हो गया सिवा जी नेता जी सुभास चंद्र बोस जो नेता जी सुभास चंद्र बोस एरपोर्ट है यह आपको कहां पर देखने को मिलता है यह देखने को मिलता है कोलकता में यह रहा कोलकता तो यहां पर है नेता जी नेता जी कहां पे है याद रख ले ना कोलकता में मीना बक्कम ये कहां पे है ये है चिन्ने में ये कहां पे ये रहा चिन्ने में अमरित सर में राजा सांसी है ठीक ना राजा सांसी है और ये रहा आपका अमरित सर गुहाटी में बिर्शम उन्डा है गुहाटी में बिर्शम उन्डा है या कुण सा पता नहीं आप सिर्फ गुहाटी याद रख लीजिए आप से गुहाटी के ही बारे में पूछा जापता बैस खाली गुहाटी होगा पंजी गोवा के अंदर है ये रहा आपका यहां पर कोची मैं यहां पर लिख देता हूं प यह रहाप का एहमदाबाद तो आसा करता हूं कि आपको जो वीडियो है वो पसंद आई होगी और फिर भी मैं यह कह रहा हूं कि जिसको पूरा कंसेप्ट समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो उसके लिए कुछ ने कुछ जो सॉलूशन है वो मैं ले ही उसकी जो सीरीज है वो लेके आ रहा हूं आपके सामने और वो भी आप आसानी से कर लेंगे मुझे उमीद है समझ आएगा तो वीडियो वो काफी लंबी हो गई है बैयारिस मेंट की तो रिक्वेस्ट है आपसे कि आप वीडियो का अपने पूरा देखा होगा और पूरा मुझे बेटा